हाई दिस इज गेराल प्रसाद एक और इंपोर्टेंट ग्वेस्टन के साथ ये क्वेस्टन हमारा CBAC Board 2023 के क्वेस्टन पेपर में आया हुआ है और क्वेस्टन पेपर का सेट था 65.3 इसी तरह के इंपोर्टेंट ग्वेस्टन की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राब जरूर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंट सिर्फा सेट कीजिए डिस्क्रेप्शन में सभी एर के पेपर की प्लेइलिस्ट है वहां से आप उसमें क्या है कि सीरिल वाइस क्वेस्टन अपने आप अरेंज है वहां से आप रेगुलर रह सकते हैं कोई वाली बात नहीं होगी ठीक है तो question है for what value of x, x की किस value के लिए मतलब हमको x की value निकालनी है is a plus a dash equal to root 3 यह condition हमको given है a plus a dash plus a dash condition क्या है हमारी a plus a dash a plus a dash equal to i जहां पर a की value यह है चलो निकालते हैं तो हम यहां इसमें value रख देते हैं a की value क्या है a की value है हमारी cos x sin x minus sin x cos x यह हमने a की value रख दी है अब किसकी value रखनी है हमको a dash की तो a dash की value कैसे है मतलब इसका transpose कर देंगे बस यह जो first row है वो first column बन जाएगा क्या लिए केंगी cos x sin x और second row है वो second column बन जाएगा यह sin x minus sin x 0 हो जाएगा minus sin x plus sin x 0 हो जाएगा cos x plus cos x 2 cos x right side में यह जो root 3 है उसको अंदर multiply कर देते हैं तो हमारे पास आया root 3 0 0 root 3 बस corresponding element को equal रख देंगे पतम बात तो यह 2 cos x equal to root 3 है तो इधर सुन कर देता हूं है 2 cos x equal to root 3 तो यहां से हमारे पास cos x आ गया root 3 upon 2 तो यहां से हमारे पास आया cos x equal to cos और cos में root 3 upon 2 गहां होता है 30 degree पे यानी pi by 6 पे तो x की value हमारी आई pi by 6 बिल्कुल आसान question था x की value क्या आ गई pi by 6 option b हमारा बिल्कुल correct आई इसी तरह के question की video पाने के लिए चैनल को subscribe जरूर करे वीडियो को like करे और अपने friends के पास share कीजिए Thank you very much